हाई गाईज, वाट्स आप, ब्लॉक चेनल पे बिल्कुल भी ब्लॉक अपलोडी नहीं हो रहा है, लॉक्डाउन के बज़े से ब्लॉक चेनल पुरा ठब पर गया है, मगर आज का ये ब्लॉक आप लोग में 100% लिखके देता हूँ, अगर आप एक फूड लबर हो, तो बहुत जादा एंजोई करने वाले हो, तो ब्लॉक को एंटक जरूर देखना, तो यहाप आप देख सकते हो, मैं दो लेक्ट पिस रख चुका हूँ, आज बनाने जा रहा हूँ, ग्रिल चिकन, और यहाप आप लोग देख सकते हो, सारे इंग्रिडियन्ट रखा हूआ है, यहाप मैं सबसे पहले इसको मेरिनेट करने वाला हूँ, आज का ग्रिल चिकन रेसिपी के लिए, तो आप लोग एक एक करके देखते रहो, स्पून तो फिरहाल है, यहाप पे मगर मैं स्पून का यूज नहीं कर सकता, क्योंकि मैं देशी बन्दा हूँ, तो देशी तरीके से ही ट पॉसिबल नहीं है, कि हम रेस्टोरेंट पे जाए, और फिर हम ऐसे जो रेस्टोरेंट रेसिपी होता है, उसका आनन्द ले, तो घर में बैठे इसका अगर आनन्द लेना है, तो एक बार देख लो, बहुत एजी है, मैं सब कुछ यहाँ से ले लेके डाल रहा हूँ, आप देख सकते हो, आपको भी वैसे ही लेना है, और बहुत इजी भी है, कोई डिफिकल्टी नहीं है, कोई भी बंदा आराम से इसको घर में बैठके बना सकते हो, यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं सब कुछ दे रहा हूँ, एक एक करके, और यह जो गालिक पेस्ट है, अद्रक और रसुन का यह आपको पूरा ही देना है, यह थोरा क्वांटिटी जाधा होगा, तो टेस्ट भरिया आएगा, ठीके दोस्तों, तो यह देख सकते हो, मैं दे चुका हूँ, और यह सीट भी में थोरा थोरा दे देता हूँ, और उसके बाद जो निम्बु है, इसको भी मैं यहाँ पे दे दिया, देख सकते हो, स्कुइच करके मैं निम्बु को दे रहा हूँ, और सौल्ट थोरा सा और चाहिए, तो मैं और थोरा सा दे रहा हूँ, ऐसे ही आप लोग भी देना, लाल मिच्ची स्वाद अनुसर देना नहीं, तो ज़्यादा तीखा हो जाएगा, तो मैं मेरा स्वाद अनुसर इसको यूज कर रहा हूँ, आप फाइनली मैं, यहाँ पे आप देख सकते हो, ओयल रखा हुआ है, आप कोई भी ओयल यूज कर सकते हो, ऐसा नहीं, आपके घर में जो भी ओयल हो, वो ही यूज कर दो, कोई ऐसा नहीं है कि स्पेशाल ओयल चाहिए यहाँ पे देख सकते हो, मैं स्पोयल भी दे दिया, मगर याद रखना, यह जो लेक पीस होगा, इस पे पानी ना रहे, और उसके बाद इसको आपको हाफ एन और तक मेरीनेट करके रखना है, इसलिए मैं अभी इसको सबसे पहले सल्यूशन के जैसा बना ले रहा हूँ, त यही को मैं थोरा सा यहाँ पे दे देता हूँ, ठीके दोस्तों, यह चिकन को सौफ्ट करने में बहुत ही जादा उपएगी है, इसलिए मैं यूस कर रहा हूँ, और टेस्ट भी बहुत बरिया आएगा, तो यह आप लोग देख सकते हो, मैं कैसे मिक्स कर रहा हूँ, ऐसे ही आप भी आपके ग्रील चिकन के जो भी पीसेस होगा, जो आप बाद में ग्रील के अंदर डालोगे, उसको मेरिनेट कर लेना अच्छे से, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं मेरिनेट कर रहा हूँ, तो यह जितना अच्छे से मेरिनेट करके आप लोग रखोगे इसको, तो उतना ही अच्छा आपको टेस्ट आएगा ठीके दोस्तो तो ये मैं कर लिया आप देख सकते हो मेरा मेरीनेशन हो गया तो अब मैं इसको रख दूँगा 30 मिनिट के लिए आप तो दोस्तो 30 मिनिट हो चुका है तो अब ही आप देख सकते हो जो मेरीनेशन किया हुआ लेकपिस था वो कैसे दिखने के लिए लग रहा है अभी मैं इसको ग्रिल के अंदर डालूँगा और इसको फिर कैसे प्रिप्यार होते है वो भी दिखाने वाला हूँ ठीक है दोस्तो तो दोस्तो आपके सामने आभी वो ही OTG है जिसके अंदर आज मैं आप लोग को ग्रिल चिकन बना के दिखाने वाला हूँ और ये जो OTG है बहुत ही सस्ते में मिल जाता है 2000 रुपे के अंदर अंदर मिल जाएगा मैंने जब लिया था आज से 2 साल पहले तब इसका जो प्राइस था कुछ 1800 रुपे था तो बहुत ही चीप है अगर आप घर में मंगवा लोगे तो आप रेस्टोरेंट का मजा घर में ही ले पाओगे तो दोस्तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एक बार दिखा देता हूँ के ने ने लोगों को मुश्किल ना हो तो यह प्रिष्टिज ओटी जी है सबसे पहले इसको आपको ओपेन करना होता है ऐसे ओपेन करने के बाद नीचे एक ट्रे रहेगा या पर आप देख सकतो एक ट्रे नीचे रहता है और उसके ऊपर रहता है ग्रिल जहाँ पे हम आज हमारे लेकपिस को डालेंगे ठीके दोस्तो तो आपको लेकपिस डालने से पहले इसके ऊपर आप यह जो ट्रे है इसको निकालिए थोरा सा और इसके अंदर वाटर दे दीजिए कूल वाटर आप डाल दीजिए नॉर्माल वाटर ताकि आप जब आपके ग्रिल के ऊपर जो चिकन लेकपिस को रखेंगे वो मौस्चर रहे ताकि चिकन अच्छे से प्रिप्यार हो ठीक है दोस्तो और यहापे अगर आपको थोरा सा घुमा के दिखाओ तो यहापे आप द उसको आप एट लिस्ट 45 मिनिट से लेके 50 मिनिट तक रख सकते हो ठीक तो चलिए दोस्तों पहले हम लोग पानी जो है वो ट्रे के अंदर डाल लेते हैं तो ट्रे को थोरा सा निकालते हैं और यह पानी हम लोग देते हैं ताकि हमारा जो चिकन है वो अच्छे से मौस्चर तो यहाँ पर मैं पानी थोरा सा एट कर रहा हूँ ट्रे के बाहर पानी को आने मत देना नहीं तो फिर शॉर्ट सर्किट होने का खत्रा रहेगा ठीके तो ट्रे को अच्छे से अंदर डालना ठीके और पानी भी डाल देना उसके अंदर तो मैंने पानी भी डाल दिया और ट बरतन है इस बरतन से मैं अभी मेरे जो मेरीनेट किया हुआ चिकन था उसको ले रहा हूँ मिक्स करके और इसको आभी मैं डाल दूंगा इसके अंदर ठीके दोस्तों आप लोगों के सामने करके दिखा रहा हूँ ऐसे छोड़ दो इसको अंदर और उसके बाद दूसरा वाला लेंद ले दोस्तों पीस दिया था आज के इस वीडियो पर मैं दो पीस देके ही आप लोगों को दिखा रहा हूँ तो मैंने अंदर डाल दिया उसके बाद आपको सिंप्ली से इसको बन्द कर देना है और याद रखना टेमपरेचर जो है वो 200 सेट करना है और फिर ये जो टाइमर है इसको आपको 50 मिनिट के लिए लगाना है तो अब जो मैं है इस ग्रिल को अंदर रख चुका हूँ चिकेन को तो अभी मैं स्विच ओन कर दूँगा और उसके बाद मैं 30 मिनिट बार अंदर के जो ग्रिल है उसक को दूसरे तरफ उल्टा कर दूँगा और फिर इसके अंदर फिर से घुसा दूँगा टाइम 50 मिनिट चाहिए इसको पूरा बन जाने में ठीक है दोस्तों तो आभी मैं स्विच ओन करने जा रहा हूँ प्रोसेस को करने के लिए अभी हम लोग 30 मिनिट तक वेट करेंगे और उसके बाद चिकेन को फिट से बाहर निकाल के उलट देंगे तो आभी आप देख सकते हो एकदम हाई भोल्टेज में यह जो ओटी जी है वो चल रहा है यहां से थोड़ा बहुत स्मोकी स्मेल भी आ सकता है घबराने की बिल्कुल भी ज़रुरत नहीं अगर आप एक ने यूजर हो ओटी जी का और अगर आप फर्स्टेंड ग्रील चिक उसको प्रिप्यार करेगा ओटोमेटिकली तो यह आप हो रहा है आपको बस वेट करना है तो अगर दोस्तों आप लोग भी चाते हो ऐसे ही ग्रील चिकेन का मजा घर बेटे बेटे लेने का तो यह जो प्रेस्टीज ओटी जी है यह मेरा नाइन लिटर वाला ओटी जी है इ हमारा जो ग्रील चिकेन था आज चिकेन लेकपीस का वो बनके रेडी है विट बिर्यानी मैंने आज बिर्यानी भी घर पे बनाया और लेकपीस उसके साथ में तो रेस्टोरेंट का मजा घर में लेने वाला हूँ तो आप लोग भी चाते हो बहुत ही कम बजेट के अंदर- भी लेगा जब आप खुद बनाओगे तो आशा करता हो आप भी आप लोग के घर में इस रेसीपी को जरूर बनाओगे ग्रील चिकेन को इस ओटी जी के अंदर और आप भी इसका लुफ्ट जरूर उठाओगे अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आया है तो वीडियो मैं में बबगाना